मुझे जाना है छे बज़े जीम तो इसी वज़े से जो भी मैं करती हूँ सुबे से लेके 10 वज़े तक उठने से लेके 10 वज़े तक वो आपके साथ शेयर करूँगी तक बाहर का नजारा दिखाती हूँ सुबे बाहर का नजारा कैसा होता है यह देखिए एकदम चुडियों की आवाज सिर्फ बस किसे की रहा था मैंने स्टार्ट बहुत पहले किया था बट कुछ भी नहीं हो पा रहा था कुछ भी बीच में खा ले रही थी या कुछ भी हो रहा था तो ऐसे करकर की कामों के बीच में मेरा कुछ भी हो नहीं पा रहा था बट काम अभी खतम हो गया है तभी मैं पूरा अपने देने निकालते ना तो हम कुछ भी खा लेते हैं जो भी हमें मिल जाता है वह खालेते हैं तुकि हमारे खाने का टाइम नहीं रहता है और जब हमें भूख लग जाती है तो ओवरीटिंग कर लेते हैं लोग तो इसी तरह से मेरा हो रहा था और इसके वाद बहुत जल्दी तो इसलिए मैंने सोचा कि चलो अपने आपको फीट रखना है मुझे, क्योंकि मैं पहले जिम कर दी और बीच में ही छोड़ दिया था मैंने, तो वेट टो पुट आउन होना ही था, क्योंकि एक्सरसाइज एकदम जीरो हो गई थी मेरे, और एक्सरसाइज बहुत जादा करना और उसके बाद एक्सरसाइज जीरो हो जाना, तो उसमें तो वेट पुट आउन होता ही है, तो मेरा ऐसे ही हो गया था फुरा सा सीन, और इसी वज़े से मैंने अभी दुबारा से जिम जॉइन की है, कुछ दिनों से जिम जा रही हूँ, बड़ आपके साथ शेयर करना नही तो उसमें मैं क्या करती हूँ, वेट लॉस की लिए वो आपके साथ शेयर करती हूँ, सबसे पहले तो मैं उठके फ्रेश हो जाती हूँ, फ्रेश हो जाने के बाद अपने कीचन में आती हूँ, कीचन में आने के बाद सबसे पहले मेरा काम होता था, पहले आपको बताती को आजकल मैं सुबह सुबह उठके यह ले रही हूँ बॉड़ी वाइस की गमीज यह एपल सैडर विनेगर गमीज है गाइस और आप बिल्यू नहीं किरोगे कि यह इतनी टेस्टी फॉर्म में है मतलब गमीज है तो इसी वज़े से आपको एपल सैडर विनेगर के फायदे मि आपको बहुत सारे फायदे मिलते हैं आपकी वेट लॉट जर्णी में वह बहुत ज़दा हेल्प करता है मेटाबॉलिजम को इंप्रूव करता है उसके साथ साथ अधिरीत भूप को रोकने में हेल्प करता है आपके हातड़ों को भी हिल्दी रखता है अब बहुत से लोग आप उठे हो उसके बाद आपको कुछ नहीं खाना है पानी भी नहीं पीना है डारेक यह आपको खा लेना है और इतनी टेस्टी है बस आपको चूगत रहना है चूवेबल गमीज आईए बस थोड़े आपको ऐसे चूशते रहना है इसे इतने अच्छे वाइद है इसके कि जब से मैं ले रही हूं इसे मुझे बहुत अच्छा रेजल्ट मिल रहा है और यह बॉड़ी वाइस की गमीज है और इस एक पैक में आपको 30 गमीज मिल जाते हैं 100% वीगन है नो ग्लुटेन नो प्रेजर्वेट्यू कुछ भी प्रेजर्वेट्यू अगर आड़ेड नही जाते हैं मुझे थोड़ा सा वाउक करिये इसके साथ साथ आप एक्सराइज करिए थोड़ी सी उसे अपको बहुत जदा अच्छा रिजर्ट देखने के लिए मिलेगा इसे विज़े से मैं नहीं अभी लेना स्टार्ट किया है क्योंकि अभी मैंने एक्सराइज करना स्टा और करी रही हूं मैं और अभी मैं जाओंगी जिम और गाइस यह जो बॉड़ी वाइस के गवमीज है वो बनी है एपल साइडर विनेगर और इनुरलीन से जब से मैं इसे ले रही हूँ तब से मैंने यह देखा है कि मुझे बहुत जादा भूग नहीं लग रही है जब मैं मेरी भूग भी कम लग रही है मुझे तो आपके इन चीजिदों में यह गमिज आपको बहुत जादा है की लेना भी बहाँ जादा इजी है मतल् critics करना पड़ता है ना तो कुछ करना पड़ता है जब भी आप अपने मतलब कहीं पर भी हो आपे से लेजा सकते जो और आपको अगर ट्रावल कर रहे हो तो भी आप इसे ले सकते हो सुबह उटके आप इस गमी को चबाना स्टार्ट कर दो सिंपल आपल सटर विनेगर से यह इतनी ज्यादा टेस्टी है कि आपका ही खाने का मन करेगा मतलब आपको ऐसे टेंशन नहीं आएगा कि यार अभी इसे लेना है या क्युछ और यह शुगर फ्री है कोई भी शुगर वगर आड़ेट नहीं है इसमें बट टेस्टी बहुत जादा है वाडीवाइज यह डिजिटल हेल्ट ख्लीनिंग है उमन के लिए जो उमन के लिए वेलनेस इजी कर देता है इस तरह के प्रोड़क्स तो है यह बट हैर और शकीन खेल भी इनके प्रोड़क्स है उसके आपको charges पे नहीं करने पड़ेंगे और उसका जो link है free consultation का link मैंने आपके लिए description box में दे दिया है और अगर आपको इसे purchase करना है तो इसका link भी मैंने आपके लिए description box में दे दिया है description box नहीं पता है तो मेरे title पे click करना description box open हो जाएगा और वहाँ पर आपको इसका link भी मिल जाएगा और उसके साथ-साथ free doctor consultation का link भी आपको description box में मिल जाएगा description box ज़रूर चेक कर लेना और अगर आप इसे purchase करते हो तो 20% cash back भी जिस सकते हो इस पे तो ये भी बहुत ज़दा अच्छी बात है तो इसे ट्राइ करना तो बनता है एक बार ज़रूर ड्राइ करके देखिए गाइस आपको बहुत ज़दा अच्छा लगेगा और आपकी जो दिन की शुरुवात है वह बहुत ज़दा अच्छी होगी हेल्दी चीदों से होगी और इस गमिस को लेने के बाद आपको अगर लगता है कि आपको गरम पानी लेना चाहिए तो आप गरम पानी ले सकते हो अधर्वाइस ऐसे भी रह ने दे सकते हूं और जाती हूँ जीम में अब इजीम में जाने के बाद मिलती हूँ आपसे तो गाईज यहाँ पर आ गई हूँ जीम में और सबसे पहले मैं जीम में आते ही वाम अप करती हूँ वाम अप करने के बाद मतलब ये भी वाम अप ही एक तरह का जैसे कि हम लोग अभी ट्रेड मिल कर रहे है आते ही तो आते ही ट्रेड मिल अगर करते है मतलब जादा स्पीड में नहीं धीरे से अगर ट्रेड मिल पाँच मिनिट डस मिनिट करते है तो वो भी एक तरह का warm up ही हो गया 10 minute treadmill और 10 minute cross trainer बस यही करना है और इसके बाद आप अपनी exercise start कर सकते हो और अगर आप यह करते हो सबसे पहले आते ही तो आपको injury होने के chances नहीं रहते है नहीं तो आप direct exercise करने लग जाते हो ना तो आपको injury होने के chances रहते हैं आपको गुटने मे pain होता है आपको कुछ भी मतलब problem हो सकते हैं तो इसी वज़े से सबसे पहले warm up करना जरूरी है तो यहां पर मैंने treadmill start की है simple से और इसके बाद मैंने थोड़ा सा incline कर दिया है अगर आपकी भी मेरी तरह lower body जादा है upper body से तो आप incline पे treadmill कर सकते हो इस तरह से treadmill कर लीजे उसके मेरे जिम में यह उपर वाला section जो है वो cardio का है तो यहां पर cross trainer treadmill और उसके बाद cycling तो यह हो सकती है यहां पर warm up मतलब थोड़ा सा cardio section ही है जो भी आपको cardio करना है वो आप यहां पर कर सकते हो तो यह section है उसके बाद अगर नीचे जाते है तो नीचे यह सारी machines है तो यह जो machine है full body machine है जैसे की legs, back, arms, thighs यह सारी चीजों के लिए glutes वगरा यह सारी चीजों के लिए यह machinery है तो यहां पर मेरा upper body था आज तो क्योंकि जादा दिन मुझे gym join किये हुए हुए यह नहीं है और gym के बीच में बहुत जादा gap भी हो गया है मेरे तो इसी वज़े से अभी कुछ द उसके बाद फिर मेरा schedule बन जाएगा days decide होंगे जैसे की leg day, chest day, back day ऐसे days decide होते है तो यह अगर आप gym नहीं करते हो तो आपके लिए बता रही हो अगर आप gym करते हो तो आपको पता ही होगा और अगर आप gym करते हो और इस तरह की mistake करते हो कि direct आप workout करने लगते हो तो आप इस आज mixed day है तो इसी वज़े से यहां पर मैं mixed workout कर रही हूँ तो आप देखी रहे हो अपको अगर नहीं पता है gym में कैसे workout किया जाता है तो आप आप देख लीजे इस तरह की machinery रहती है और उस पर आपको workout करना होता है तो यह unisex gym है तो इस वज़े से आपको लड़के भी दि किया है तो इसी वज़े से आप देखी रहे हो कितने लोग workout करने के लिए है और वैसे भी सुबह का टाइम जो होता है सब लोग चाहते कि सुबह ही हमारा workout हो जाए उसके बाद हम लोग फ्री रहे तो इसलिए जादा तर लोग सुबह ही gym में आते है workout करने बस यहां पर मेरा workout खतम हो जाएगा और मैं चली जाओंगी अपने घर और एक workout खतम होने के बाद आपको stretching जरूर करनी है stretching करने से क्या होगा कि आपके muscles पेइन नहीं करेंगे चली गाइस workout हो गया है आगे हूं मैं घर पे आने के टाइम तो नीन खराब करने का मन ने करता है बट जब workout करके घर पे आती हूं ना बड़ा energetic फील होता है अरे यार शू निकाल रहे हूं तो गाइस शार ले लिया है और रफ्रेश हो गई हूं बस अभी बनाने वाली हूं ब्रेकफास्ट और ब्रेकफास्ट में भी हिल्दी बनाने वाली हूं क्योंकि आजकल आप लोग देखी रहे हो ब्रेकफास्ट ब्रेकफास्ट मेरा हिल्दी चल रहा है पहले तो मैं ब्रेकफास्ट किप करते थी ब्रेकफास्ट कभी मेरा ब्रेकफास्ट तो होता ही नहीं यह मैंने आपी शिखा है तो अभी मैं बनाने वाली हूँ सूजी का उपमा बहुत ज्यादा हिल्दी होता है काफी सरा फाइबर होता है उसमें भी और काफी देर तक आपको फिल रखता है तो ज्यादा तर हिल्दी प्रिफस्ट में में उपमा ही लेती हूँ अगर कुछ फर्स टाइम देख रहे हैं तो उनके लिए मैं शेयर कर देती हूँ जिन्होंने देखा है वो स्किप कर दीजे तो यहां पर मैं क्या बोलता है पैच काट रही हूँ और सबसे पहले मैंने ऑईल डाल दिया है कड़ाई में कड़ाई में मतलब कोई दूसरा ऑईल नहीं यूज छुझि भी सिंपल ही रिफाइन ऑली ही उसकर डियुक्त भी क्वांमी डाला है है कंप हर सब्सक्रेंंव क्योंकि घी में जो है वो गुड फैट होता है बैट फैट नहीं होता है बट आपको घी भी बहुत जादा कॉंटिटी में नहीं खाना है यहां पर उपमा बनाने के लिए मैंने क्या-क्या आड किया है वो बता देती हूँ को ऑइल डाला है पहले कड़ाय में दुकिवाइवियर ग्वाइक कटालने काली है मिनंया है ओधने की हो Sukyya क्या यह को प्लत पहले पहुख फैसे तो 2 मिनिट मैं ने य्ish सूजी को माईकरुविव रिया था उसकेबाद आच्छा से भू SUN रही हुँ इसमें आ की laugh आने पाने तक पानी कर दीजह अच्छा मैं कर दिया था तो वह किया पानी घृता है इसी वज़े से पानी थोड़ा सा जादा ही आड़ करना है और बस इस तरह से consistency रखनी है तो इसका पानी और खीच लेगा सुजी तो बस इसके उपर ढखन रखके थोड़ी दिर पका लेना है उसके बाद आपको धनिया पत्ता आड़ कर देना है उसके उपर से और बस थोड़ी से चीनी आड़ कर देनी है टेस्ट के लिए बस बागी कुछ नहीं तो अगर आप चीनी नहीं खा रहे हो तो बस मत आड़ कर रहे है कोई प्रॉब्म नहीं है इसके उपर निम्बू आड़ कर दीजे निम्बू नीचोड दीजे और बस आपका सर्व करने के लिए उपमा रेड़ी है और बहुत अदा टीस्टी लगता है बहुत यम्मी ओफ्शन है और हिल्दी भी इस ब्रेकफास्ट ते आप बोर नहीं होंगे और मैं आपके साथ अभी हिल्दी ब्रेकफास्ट शेयर करती रहूंगे अपको अगर इसी तरह की हिल्दी ब्रेकफास्ट रेसिपीच चाहिए तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना यहाँ पर बस चाय रख रही हूँ और चाय तो आपको पता ही है मैं गुड़की बनाती हूँ तो यहाँ पर बस मसाला डाल दिये है और उसके बाद गुड़की चाय कैसे बनाती हूँ वो भी आपको पता ही है अगर नहीं पता तो मतलब आप पहली बार देख रहे हो ये वीडियो तो मुझे आप कमेंट करके जरूर बताना मैं गुड़की चाय की रेसिप आपके साथ शेयर करूंगे तो यहाँ पर हम लोग दोनों भी ब्रेकफास्ट कर लेंगे और उसके बाद मिलती हो आपसे ब्रेकफास्ट हो गए है सब कुछ हो गया अब तो गाइस ये था मेरा मौनिंग रूटिन फॉर वेट लॉस आई होप आपको पसंद आया हो और ऐसे ही वीडियो अगर आपको देखने हैं तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना तो चेले गाइस इसके साथ इस ब्लोग को यही पेइन करती हूं मिलती हूं अच्छे से नए व्लोग में आपसे आई हूप आपको यह चोटा से व्लोग पसंद आया हो पसंद आया हो तो लाइक श्रेंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना अगर आपने नहीं किया है अभी तक तो और इसके अलावा मेरे दो और चै केर एंड लव्यू अल बाई गाइस ध्यान रखना अपना